आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारे पास क्वेश्चन है यहाँ पे the correct value of ionization enthalpies in kilojoule per mole of silicon, phosphorus, chlorine and sulfur और respectively are. Okay, in this question हमें आयनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू बतानी है silicon, phosphorus, chlorine and sulphur के लिए। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पता लगाते हैं कि आयनाइजेशन एंथैल्पी होती क्या है। ओके, आयोनाइजेशन एंथैल्पी, तो एक्चुअली आयनाइजेशन एंथैल्पी एक्चुअली एक एनर्जी होती है। एक्चुअली ये एक अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है जो कि हमें it is amount of energy that an isolated gaseous atom that an isolated gaseous atom okay that an isolated gaseous atom would take to lose would take to lose an electron in its ground state, an electron in its ground state. तो सिंपल सा मतलब यही है कि हमें एक्चुअली एक इलेक्ट्रॉन जो कि अपने वैलेंस सेल या फिर ग्राउंड स्टेट में है, एक गैसियस एटम के वैलेंस सेल से हमें एक इलेक्ट्रॉन निकालना है। उस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी, उसी एनर्जी को हम बोलते हैं आयनाइजेशन एनर्जी या फिर आयनाइजेशन एंथैल्पी। ओके, तो हमें बताना है इसे सिलिकॉन, फॉस्फोरस, क्लोरीन, सल्फर के लिए बताना है इसे silicon, phosphorus, chlorine and sulphur के लिए। तो सबसे पहली बात तो ये एक्चुअली सारे हम देखें तो पीरियड नंबर थर्ड के एलिमेंट हैं जो कि होते हैं sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine and argon. ये एक्चुअली पीरियड नंबर थ्री है, थर्ड पीरियड के एलिमेंट्स हैं। और अगर हम इसमें हम अगर हम आयनाइजेशन एंथैल्पी का ऑर्डर देखें तो आयनाइजेशन एंथैल्पी का ऑर्डर कुछ ऐसा होता है। एंथैल्पी का ऑर्डर देखने के लिए हमें सबसे पहले इनका वैलेंस, वैलेंस सेल देखना होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि वो बहुत ही बड़ा मेजर रोल होती है आयनाइजेशन एंथैल्पी के लिए। अगर इसका हम देखें तो एक्चुअली थ्री एस वन है, मैग्नीशियम थ्री एस टू होती है, एल्यूमिनियम होती है three S two and three P one, ये होती है three P two, phosphorus three P three, silicon three P four, chlorine three P five and argon three P six.
ओके, तो अगर हम सबसे पहली चीज़ तो सबसे ज़्यादा एनर्जी लगेगी आर्गन को निकालने के लिए, क्योंकि आर्गन एक नोबल गैस है। ओके, ये होती है नोबल गैस। तो अगर हमें नोबल गैस से इलेक्ट्रॉन निकालने हैं तो सबसे ज़्यादा एनर्जी लगेगी। अब बात आती है आ, इनके ऑर्डर्स की। तो सबसे कम एनर्जी तो सोडियम में लगेगी क्योंकि वहाँ एक ही इलेक्ट्रॉन है, वो निकल जाएगा आराम से और वो नियॉन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में पहुँच जाएगा, तो बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। अब आती है magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur and chlorine के लिए। तो मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम अगर हम ट्रेंड देखें तो एक्चुअली होता क्या है कि मैग्नीशियम का जो ट्रेंड होता है वो एल्यूमिनियम से मैग्नीशियम का ionization enthalpy ज़्यादा लग ज़्यादा चाहिए होता है, और इसका रीजन होता है हाफ हाफ फिल्ड सेल्स या फुल्ली फिल्ड सेल्स हम बोलते हैं इसे, फुल्ली फिल्ड सेल और हाफ फिल्ड सेल। इनकी जो स्टेबिलिटी होती है, इनकी स्टेबिलिटी होती है वो ग्रेटर देन होती है रैंडमली फिल्ड से, हम बोल सकते हैं रैंडमली फिल्ड। इसका मतलब कि अगर सेल फुल्ली फिल्ड हो या फिर हाफ फिल्ड हो तो उसकी जो स्टेबिलिटी होगी वो रैंडमली फिल्ड से कहीं ज़्यादा होगी, और इसी कारण स्टेबिलिटी मोर है, इसीलिए हमें अगर लास्ट एटम निकालना है तो बहुत ज़्यादा एनर्जी लगेगी। इसलिए एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम का ट्रेंड देखें तो मैग्नीशियम ग्रेटर देन एल्यूमिनियम होगा ionization enthalpy केस में। ओके, और अगर हम फिर से हम ट्रेंड देखें एल्यूमिनियम और सिलिकॉन में तो सिलिकॉन वापस से ज़्यादा होगा, बट फिर से यहाँ ट्रेंड आता है फॉस्फोरस, सिलिकॉन और सल्फर में। ओके, तो सबसे पहला बात तो फिर यहाँ पे silicon, phosphorus, sulphur and chlorine. तो फॉस्फोरस भी यहाँ पे देखें हम हाफ फिल्ड है, यहाँ पे ये हाफ फिल्ड। तो हाफ फिल्ड का मतलब होता है कि फॉस्फोरस जो है वो सिलिकॉन से तो ज़्यादा होगा ही होगा, बट सल्फर से भी ज़्यादा होगा, और इसका रीज़न है कि half half filled. Okay, sulphur से भी ज़्यादा होगा और क्लोरीन से ऑब्वियसली लेस होगा। तो अगर हम इसका ट्रेंड लिखें अच्छे से तो इसका ट्रेंड आ जाएगा सबसे पहले सोडियम जो कि लेस देन है एल्युमिनियम, एल्युमिनियम से ग्रेटर देन होता है मैग्नीशियम। ओके, और फिर मैग्नीशियम से ज़्यादा एनर्जी चाहिए सिलिकॉन को, सिलिकॉन से ज़्यादा चाहिए सल्फर को, और सल्फर से ज़्यादा चाहिए फॉस्फोरस को, और फॉस्फोरस से ज़्यादा चाहिए क्लोरीन को एंड then argon. Okay, तो ये होगा जनरल ट्रेंड हमारा। और हमें चाहिए था चार एटम, चार atom means silicon, phosphorus, chlorine and sulphur. Okay, means हमें चाहिए silicon, phosphorus, sulphur and chlorine, ये चार हमें चाहिए होते हैं। तो अगर हम इनको ऑर्डर देखें तो इनको किस ऑर्डर में चाहिए, सबसे पहले सिलिकॉन, फिर फॉस्फोरस, देन क्लोरीन, फिर sulphur. Okay, silicon, phosphorus, chlorine and sulphur, इनको इस ऑर्डर में चाहिए, silicon, phosphorus, chlorine and then sulphur. सबसे ज़्यादा हमारा होगा क्लोरीन का, ये होगा मैक्स। ओके, सबसे ज़्यादा क्लोरीन का होगा, उसके बाद ये होगा सेकेंड नंबर में हमारा phosphorus, then third and then silicon fourth. तो अगर इस ऑर्डर में रहा fourth, second, one and three, तो हम वो आंसर हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि वैल्यू याद रखना पॉसिबल नहीं है। सबसे ग्रेटर वैल्यू जो है थर्ड नंबर में आना चाहिए। तो अगर ऑप्शन ए में सबसे ग्रेटर वैल्यू देखें तो ये है जो कि सेकंड नंबर हमारा, तो एक रॉन्ग है। ऑप्शन नंबर बी में मैक्सिमम वैल्यू, ओके ओके ये मैक्सिमम वैल्यू ये है, ये जो कि रॉन्ग है। यहाँ पे देखें तो मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे आ रहा है जो कि रॉन्ग है। ऑप्शन नंबर सी में देखें तो maximum value third, third number means chlorine के लिए आ रहा है जो कि सही है। सेकंड मैक्सिमम वैल्यू आना चाहिए सेकंड नंबर फॉस्फोरस के लिए जो कि यहाँ पे आ रहा है, बिल्कुल सही बात है। थर्ड नंबर मैक्सिमम वैल्यू आना चाहिए सल्फर के लिए जो कि 999 यहाँ पे एंड फोर्थ यहाँ। It means option C is the correct answer. Thanks for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।